नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube परिवार rajasthan classes पर। और देखिए दोस्तों, आज की क्लास बिल्कुल होगी धमाकेदार। देखिए दोस्तों, स्पेशल मॉडल पेपर होने वाला है राजस्थान जीके का, जो कि आप सब जानते हैं कि भाई 2222 प्रश्नों की सीरीज चल रही है। दोस्तों हमेशा हमारा क्या लक्ष्य रहा कि भाई कुछ नए क्वेश्चन अपन यहाँ पर पढ़े, यही लक्ष्य रहा। लेकिन दोस्तों आज आपके लिए मैं वो प्रश्न लेकर आया हूँ जो पिछले एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है ना। लगभग 15 क्वेश्चन जो है ना पिछले एग्जाम में पूछे गए मेरे दोस्तों, और काफ़ी जो क्वेश्चन है वो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जाम की दृष्टि से। और दोस्तों ध्यान रहे, ये आपका पार्ट संख्या 59 है, 59 आज अपना कंप्लीट हो जाएगा। 74 तक हमें जाना है, याद रखना 74 तक ही हमें जाना है। फिर अपने 2222 प्रश्नों की सीरीज विथ एडवांस जानकारी कंप्लीट होने वाली है, बड़ी ध्यान से। और कल आपसे लास्ट क्वेश्चन था मेरे दोस्तों, क्लास को कंप्लीट देखना पड़ेगा। अगर क्लास को कंप्लीट नहीं देखेंगे तो कोई पता नहीं चलेगा किस प्रकार के लेवल के क्वेश्चन पूछे गए और कैसे प्रश्न जो है इसमें और ऐड है। और 30 में से मैं आपको बता रहा हूँ 30 क्वेश्चन आप सही करेंगे। आप अगर इस क्लास को देखने के बाद पता करेंगे, जी हाँ बिल्कुल, अगर आप पढ़ते हैं ना तो बिल्कुल 30 में से 30 सही कर ही लेंगे। जीव समझोत्री नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखित है? तो प्यारे दोस्तों इसका राइट आंसर था आपका ए ऑप्शन, जबकि किसी ने बताया नहीं था, कोई बात नहीं, यहाँ पे ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। लालनाथ जी ने जीव समझोत्री नामक ग्रंथ लिखा था, ठीक है। और बात करें अगर रामनाथ जी ने, लालनाथ जी ने जीव समझोत्री नामक ग्रंथ लिखा था, और संत रामनाथ जी के द्वारा क्या लिखा गया था? यशोनाथ, यशोनाथ पुराण लिखा गया था मेरे दोस्तों, ध्यान रखना, ठीक है ना। चलो सब आगे बढ़ते हैं और आज का पहला प्रश्न, नेहर दलदल का विस्तार किस जिले में है, बता दीजिएगा राइट आंसर। ये क्वेश्चन पूछा गया मेरे दोस्तों, नेहर दलदल का विस्तार किस जिले में है? जालोर में, पाली में, हनुमानगढ़ में या फिर जैसलमेर में। 1761 से अपन शुरुआत कर रहे हैं, 1790 तक आज पहुंच ही जाएंगे फाइनली, है ना। चलो राइट आंसर हो जाएगा क्या, नेहर दलदल का विस्तार किस जिले में? तो जालोर जिले में मेरे दोस्तों, ठीक है ना। बिल्कुल अच्छा सा क्वेश्चन ए ऑप्शन के साथ चला जाएगा राइट आंसर। बोले सर ठीक है, ये तो अच्छा सा क्वेश्चन था। अगला प्रश्न है, राज्य के किस जिले में वार्षिक तापांतर सर्वाधिक रहता है? राज्य के कौन से जिले में वार्षिक तापांतर सर्वाधिक रहता है मेरे दोस्तों? अगर जिले का पूछ लिया जाए तो आप ये कर ही लेंगे, मुझे पता है। अगर स्थान का पूछ लिया जाए तो प्यारे दोस्तों स्थान कौन सा करेंगे? फलोदी करेंगे, ठीक है ना। कौन सा करेंगे? फलोदी। अगर जिला पूछ लिया जाए आपसे तो आप जिला कर लेंगे चूरू, ठीक है ना। कौन सा जिला हो जाएगा? चूरू जिला हो जाएगा, जहां पर उनपचास डिग्री, उनपचास डिग्री, डिग्री सेल्सियस तक यहाँ पर तापमान हो जाता है। तो सर्वाधिक वार्षिक तापांतर वाला जिला चूरू है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना, ये क्वेश्चन भी पूछा गया आपको एग्जाम में, ठीक है। चलो, और ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया, क्या है? बांसवाड़ा एवं डूंगरपुर के मध्य जो भूभाग है, भूभाग को किस नाम से जाना जाता है मेरे दोस्तों? इसमें जो है ना, इसमें मेरे दोस्तों कांठल भी कहते हैं, वैसे बात करें तो कांठल भी कहते हैं। कांठल जो है, कांठल दोनों के नहीं दोस्तों, और कांठल जो है ना बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के भाग को कहते हैं। जबकि अगर बात करें कि भाई जो बांसवाड़ा एवं डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को कहा जाता है तो वो कहा जाता है मेवल। मेरे दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो राइट आंसर मेवल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बोले सर डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। ओके साहब, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है कि आपने डी ऑप्शन को लॉक कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैंने यहाँ पर ऐड किया, ये पूछा नहीं गया मेरे दोस्तों। जो हमीरदेव थे चौहान, हमीरदेव चौहान जो थे ना रणथंभौर के, इनसे संबंधित जो गलत है ना वो क्या है? इनके पिता की बात करें तो जैत्र सिंह इनके पिता का नाम था क्या? जैत्र सिंह, इनके जैत्र सिंह भी लिखा गया है और जैत सिंह भी लिखा गया है, ठीक है। और माता की बात करें हीरा देवी था या नहीं, पत्नी की बात करें रंग देवी था या नहीं, पुत्री की बात करें भवानी था या नहीं। तो प्यारे दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर आपका हीरा हमीरदेव चौहान से संबंधित यही हो राइट आंसर, मतलब कि गलत है, क्योंकि उसकी बेटी का नाम भवानी नहीं था, जबकि उनकी बेटी का नाम था देवल दे। देवल दे कह सकते हो उसको, पद्म पद्म दे भी कह सकते हो, ठीक है ना। तो बिल्कुल जो है मेरे दोस्तों दोनों नाम उल्लेखित है हमें, तो दोनों नाम याद रखने पड़ेंगे। कई शिलालेख में अलग नाम है, कई शिलालेख में अलग है, तो इस प्रकार से, ठीक है। चलो सर अगला प्रश्न बताइए, ये तो हो जाता है। राजस्थान का सिंह द्वार कहा जाता है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया, जल्दी से आंसर दे दीजिएगा। राजस्थान का सिंह द्वार जो है ना वो वो जो है कहा जाता है भरतपुर को, या फिर धौलपुर को, या फिर अलवर को, या फिर सवाई माधोपुर को। राजस्थान का सिंह द्वार कहा जाता है। अगर मेरे मैं आपसे बात करूं राजस्थान का पूर्वी सिंह द्वार किसे कहा जाता है, ध्यान दे देना। राजस्थान का सिंह द्वार की बात करें तो अलवर हो ही जाएगा, ए ऑप्शन राइट आंसर। अगर पूर्वी सिंह द्वार की बात करें, पूर्वी सिंह द्वार, तो भैया आपका राइट आंसर भरतपुर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भरतपुर, बी ऑप्शन को लॉक कर देंगे आप सब, ठीक है। चलो सर अगला प्रश्न है, अगला है कि हनुमानगढ़ का प्राचीन नाम जो है ना वो क्या है, बता दीजिएगा। हनुमानगढ़ का प्राचीन नाम जो था वो क्या था? सुंगेर था या जाबालीपुर था, रामनगर था या फिर दुंगल था? दुग्गल। देखिए दोस्तों जाबालीपुर की बात करें ये तो जालोर का प्राचीन नाम था, ध्यान दे देना थोड़ा सा। रामनगर की बात करें तो ये रामू की डाणी कह सकते हो या फिर श्री गंगानगर कह सकते हो, गंगानगर को रामू की डाणी या फिर रामनगर भी कहा गया है। दुग्गल, मल और दुग्गल वल है, ठीक है। वल वे दुग्गल की बात करें तो ये जैसलमेर को कहा जाता है, कहा गया है दोस्तों, ठीक है ना। तो यहाँ पे सुंगेर को लॉक करेंगे आप, ए ऑप्शन के साथ जाएगा। हनुमानगढ़ का प्राचीन नाम सुंगेर था, क्या था? बोले सर सुंगेर था। बिल्कुल अच्छा सा क्वेश्चन है, इसको आप सब लॉक कर दीजिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा आभूषण भिन्न है इनमें से? इनमें से जो है ना कौन सा आभूषण भिन्न है? तीन जो है ना, तीन तो सेम है, ठीक है। ये यहाँ पर तिमणिया है, ठीक है, तिमणिया ऐसे लिखा जाता है, ये फॉन्ट मिस्टेक है, कोई बात नहीं। तो देखिएगा यहाँ पर दोस्तों जो आभूषण है ना, तीन तो है जो एक अंग में पहने जाते हैं और एक जो है एक अंग में, तो भिन्न वाला आपको बताना है, है ना। तो मटर माल, मोरमाल और तिमणिया ये कहाँ पर पहनते हैं? बोले सर गले में पहने जाते हैं। तो ये झंकार रतन ये पैरों में पहना जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा आपका डी ऑप्शन के साथ, ठीक है ना। कितना अच्छा और प्यारा सा क्वेश्चन है, तो आप सब लॉक कर देंगे इसको अच्छे तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भील जनजाति में कच्छाबू कौन पहनता है? भील जनजाति में कच्चाबू पहनते हैं मेरे दोस्तों। और कच्चाबू क्या होता है? ये एक वस्त्र होता है, ये पुरुष पहनते हैं या फिर महिलाएं पहनते हैं या फिर बच्चे पहनते हैं या फिर उपरोक्त सभी। होता है क्या है, कई बार एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि भाई कच्चाबू क्या है, है ना। तो वस्त्र है मेरे दोस्तों जो कि महिलाएं पहनती, बी ऑप्शन को लॉक कर देंगे, ठीक है। चलो सर अगला प्रश्न बताइए। अगला ये है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको देखते हैं कौन क्या कितना सही कर पाते हैं। निम्न में से कौन सा कथन गलत है? बच बारस की बात करें तो भाद्रपद कृष्णा बारस हो जाएगा। ऋषि पंचमी की बात करें तो भाद्रपद शुक्ला पंचमी इसमें दे रखा है। राधाष्टमी की बात करें तो भाद्रपद कृष्णा अष्टमी दे रखा है। और इनमें से कोई नहीं, मतलब कि गलत कथन कौन सा है, कौन सा हो जाएगा? तो क्या अपन मतलब डी ऑप्शन को लॉक करें? जल्दी बताइएगा कि सर इनमें से कोई नहीं गलत है ही नहीं कोई, क्या लॉक करें? नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि राधा अष्टमी गलत है यहाँ पर, भाद्रपद कृष्णा नहीं, ये शुक्ल अष्टमी को मनाई जाती है। कौन से? ये चांदनी पक्ष में मनाया करे साहब राधा अष्टमी, ठीक है। तो हम पढ़े कौन सा हो जावेला राइट आंसर? राइट आंसर हो जावेला राधा अष्टमी, भाद्रपद कृष्णा कृष्णा अष्टमी ने नहीं बल्कि भाद्रवेरी चांदनी पकड़ी अपने आठम ने मनाया करे, ठीक है। तो सी ऑप्शन रहते जावेला राइट आंसर। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत ब्रिलियंट। चलिएगा नंबर अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, शरद पूर्णिमा कब मनाई जाती है बता दीजिएगा। एक क्वेश्चन मेरे दोस्तों देखिएगा, पिछला जो है ना काफ़ी भाई बहनों के लिए कंफ्यूजन था, और वैसे है ना ध्यान रखना, गिन लेना सारे के सारे, जो कि पता चल जाएगा कि आपने कितने प्रश्न सही किए हैं ना। चलो तो शरद पूर्णिमा जो है मनाई जाती है अश्विन पूर्णिमा को, कार्तिक पूर्णिमा को, चैत्र पूर्णिमा को, फाल्गुन पूर्णिमा को। प्यारे दोस्तों जिसे रास पूर्णिमा भी कहा जाता है। अब अगर कोई हिंट आपको मिला है तो यहाँ से मिला है, ठीक है, रास पूर्णिमा भी जिसे कहते हैं, तो भैया कहीं ना कहीं आपका राइट आंसर अश्विन पूर्णिमा ही हो जाएगा। ए ऑप्शन को आप सब क्या कर देंगे? बोले सर हम कर लेंगे लॉक। बहुत बढ़िया, अच्छी बात है, आपने लॉक कर दिया है। महाराजा कर्ण सिंह के आश्रित कवि और विद्वान कौन थे बता दीजिएगा राइट आंसर। ये क्वेश्चन ही बड़ा शानदार है, ये क्वेश्चन ही बड़ा शानदार है, बता दीजिएगा। गंगानंद जो है मैथिली थे, अनंत भाव भट्ट थे, करमचंद थे, या फिर कवि मनीराम थे। क्या हो जाएगा? देखिए महाराजा कर्ण सिंह, ये कर्ण सिंह कहाँ के थे? बोले सर ये कर्ण सिंह थे आपके बीकानेर के। हाँ, कर्ण सिंह और मेरे दोस्तों अमर सिंह के मध्य युद्ध हुआ था जिसका नाम था मतीरे की रार। मतीरे की रार नामक युद्ध हुआ था, आपको याद होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे राइट आंसर सबका हो जाएगा ए ऑप्शन, गंगानंद मैथिली हो जाएगा मेरे दोस्तों, गंगानंद मैथिली हो जाएगा। क्वेश्चन टाइप मतलब कि काउंट करते रहना, लास्ट में बताना आपको आपके कितने सही हुए, मैं कमेंट सबके देखता हूँ, ठीक है ना। चलो साहब अगला प्रश्न है, अगला है कि राज्य की सबसे बड़ी जो गौशाला है वो कौन सी है, बता दीजिएगा राइट आंसर क्या हो ही जाएगा, क्या ही हो जाएगा। देखिएगा राज्य की सबसे बड़ी जो गौशाला है, नांदड़ी गौशाला है जोधपुर, या कृष्णा गौशाला नागौर, या आनंद वन गौशाला जालोर, या गोपाल सतुरिया गौशाला। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा, राज्य की सबसे बड़ी जो गौशाला है ना वो है वो है आनंद वन गौशाला, जो कि राजस्थान जालोर में है मेरे दोस्तों। कौन सी है? जालोर में, सी ऑप्शन के साथ चला जाएगा। अगर सर्वाधिक गौशाला का पूछा जाए कि भाई सर्वाधिक गौशाला कहाँ पर है, तो दोस्तों आप नागौर कर ही लेंगे। क्या नागौर कर ही लेंगे। अगर सर्वाधिक मेलों का पूछा जाए कि भाई सर्वाधिक पशु मेले कहाँ पर आयोजित है, तो भी नागौर कर ही लेंगे। परबतसर है, मानसर है, मानासर है, ठीक है ना। चलो साहब आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। बिलोना से संबंधित उपकरण कौन सा है? बिलोना क्या होता है मेरे दोस्तों? ये दही से छाछ बनाने का जो होता है, ठीक है, जिससे घी भी आ, मक्खन भी निकाला जाता है, ठीक है। तो बिलोना से संबंधित उपकरण जो है ना, नेड़ी है, जेरना है, <coughs> सॉरी, बेलोना से संबंधित उपकरण क्या है? नेड़ी है, झेरना है, झेरना रही है, या फिर नेता नेत्री, या फिर उपरोक्त सभी। दोस्तों नेड़ी भी है, झेरना और रई भी है, नेता और नेत्री। झेरना को रई कहा जाता है, ठीक है, कहीं पे, और नेता को नेत्रा भी कहा जाता है, कहीं पे नेत्री भी कहा जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका डी ऑप्शन के साथ चला जाएगा, ठीक है ना। नेड़ी क्या होती है मेरे दोस्तों? नेड़ी लकड़ी की बनी होती है, लकड़ी की बनी मतलब लकड़ी का स्तंभ होता है ना नेड़ी, जिसमें अपन जिसमें अपन नेत्रा लगाते हैं ना। नेत्रा क्या जो रस्सियाँ होती है वो लगाते हैं, ठीक है। नेत्रा तो अपन लगाते हैं झेड़ने में, क्या नेत्रा किस में लगाते हैं? झेड़ने में, झेड़ने पर लगाते हैं। झेड़ना भी मेरे दोस्तों ये बेलोने हेतु लकड़ी का उपकरण होता है, ठीक है, इस प्रकार का, ठीक है। आ, वैसे आप इससे जिसे अपन अब है जो मथनी भी कहते हैं वैसे, ठीक है। और बाकी नेत्रा जो होता है वो रस्सी होती है, ठीक है ना, ये तो सबको पता ही है। राजस्थान में ब्लू पोट्री लाने का श्रेय किस कछवा शासक को जाता है, बता दीजिएगा राइट आंसर क्या होगा, क्या ही हो जाएगा राइट आंसर बता दीजिएगा। राजस्थान में ब्लू पोट्री लाने का श्रेय जो है किस कछवा शासक को जाता है मेरे दोस्तों? राइट आंसर सभी का होना चाहिए, मिर्जा राजा जयसिंह या भगवंत दास या मान सिंह प्रथम या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर जाएगा सी ऑप्शन के साथ। राजस्थान में या जयपुर में ब्लू पोट्री लाने का जो श्रेय जाता है वो मानसिंह प्रथम को जाता है, जो कछवा शासक थे दोस्तों। यही मानसिंह जो हल्दीघाटी युद्ध में लड़ने के लिए गया था अकबर के सामने, महाराणा प्रताप के सामने अकबर का सेनापति बनकर। तो दोस्तों यही मानसिंह है, ठीक है ना। अच्छा क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि अकबर ने अमीर उल उमरा की उपाधि किस कछुआ शासक को दी थी? बता दीजिएगा राइट आंसर, जल्दी से बता दीजिएगा, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। अकबर ने अमीर उल उमरा की उपाधि किस कछुआ शासक को दी थी? बोले सर भारमल को दी थी, बिल्कुल सही है। भारमल को बिहारी मल भी कहा जाता है मेरे दोस्तों, बिहारी मल भी कहा जाता है। और इसी भारमल ने मेरे दोस्तों क्या वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे मुगलों से। सबसे पहले अपनी बेटी हरकुबाई को जो है ब्याह कर, ठीक है ना। तो अच्छा सा क्वेश्चन है, इसको भी आप सब लॉक करेंगे, ए ऑप्शन के साथ चला जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिएगा, नीमूचना हत्याकांड कब होता है ये बताना है आपको। नीमूचना जो हत्याकांड होता है ना मेरे दोस्तों, ये नीमूचना हत्याकांड ये कब होता है? 14 मई 1925 को या 30 जून 1925 को या 22 जुलाई 1925 को या फिर 10 मई 1925 को। सब आ, पीछे जो दोस्तों देखिएगा ये तो वर्ष तो वो एक ही देर का है। अब आपको कहीं पे क्या होता है कि डेट आपको याद रखनी होती है। राइट आंसर होगा ए ऑप्शन 14 मई 1925, 14 मई 1925 हो जाएगा राइट आंसर। बिल्कुल आसान सी बात थी। अगला प्रश्न देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या पूछा गया कि सांबर झील निम्न में से किस जिले में है, है ना, यही पूछा है आपसे। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया मेरे दोस्तों। सांबर झील जो है ना निम्न में से किस जिले में विस्तृत है? नागौर में है, अजमेर में है या जयपुर में है, उपरोक्त सभी। सांबर झील जो है ना मेरे दोस्तों नागौर में भी है, अजमेर में भी और जयपुर में भी। मुख्यतः तो ये जयपुर में जब ये सर्वाधिक पानी के साथ होती तो दोस्तों नागौर और अजमेर तक भी इसका अपवाह क्षेत्र चला जाता है, ठीक है। तो ये आंतरिक अपवाह प्रणाली की सबसे बड़ी झील है राजस्थान की, आंतरिक अपवाह प्रणाली की सबसे बड़ी झील है राजस्थान की सांबर, जहाँ से नमक उत्पादन होता है। राजस्थान भारत के केवल भारत भारत में भी 8.7% जो है ये अकेला नमक का उत्पादन करता है। और दूसरी बात एक और चीज़ बता दूं, जो आंतरिक प्रवाह प्रणाली की जो सबसे बड़ी लंबी नदी जो है ना वो है नदी है वो घग्गर नदी है, ठीक है, आंतरिक प्रवाह प्रणाली की। चलो साहब नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिचोला झील में कितने टापू है बता दीजिएगा राइट आंसर। पिचोला झील में जो है ना कुल टापू कितने हैं? पिचोला झील में कुल कितने टापू है? 2 है, 7 है या फिर 9 है या फिर 3 है, बता दीजिएगा राइट आंसर। बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी भाई बहनें गलत बताएंगे क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे कन्फ्यूजन में रहते हैं ना। तो राइट आंसर पिचोला झील में कितने टापू मेरे दोस्तों? पिचोला झील में सिर्फ 2 टापू है, एक में जग आ, मंदिर बना हुआ है और एक में जग निवास बना हुआ है। क्या जग निवास महल बना हुआ है, ठीक है ना, जग विलास, ठीक है। तो दोस्तों ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, 2 टापू बने हुए हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ें और अगला प्रश्न देखते हैं। पिछोला झील कहाँ पर मेरे दोस्तों? लाखा के समय खुदाई हुई थी, चित्रमल नागौरा के द्वारा खित सॉरी चित्रमल बंजारे के द्वारा जो है खुदाई हुई थी। और लाखा के समय, ठीक है। तो पिछोला उदयपुर में है। देखिएगा सही बांध किस जिले में बना हुआ है दोस्तों। देखिए अगर आसान लगे ना तो मैं बता दूं, ये क्वेश्चन पूछे गए और वापस पूछने की पूरी संभावना, एक बार देख तो लीजिएगा। सही बांध किस जिले में बना हुआ है? चित्तौड़गढ़ में, भरतपुर में, बांसवाड़ा में या फिर उदयपुर में? क्या ही हो जाएगा राइट आंसर बता दीजिएगा। सही बांध किस जिले में बना हुआ है? चित्तौड़गढ़, भरतपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर। तो उदयपुर को लॉक करेंगे, सही बांध यहाँ पर बना हुआ है उदयपुर में, ठीक है सर। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की बात करें तो गिरी सुमेल युद्ध में मालदेव के सेना नायक वीर गति को प्राप्त हुए। गिरी सुमेल युद्ध में मालदेव के सेना नायक वीर गति को प्राप्त हुए। तो मेरे दोस्तों वीर सातल और सोम हुए थे, या वीर जैता और कुंपा हुए, चंद्रसेन और उदय सिंह हुए, या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए गिरी सुमेल युद्ध मेरे दोस्तों जो होता है, ठीक है, जो कि किस किस के मध्य होता है? मालदेव, मालदेव वे मालदेव व शेरशाह सूरी के मध्य होता है। और इसमें शेरशाह सूरी की बड़ी मुश्किल से जो है जीत होती है। तो वो कहता भी है कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैंने पूरे हिंदुस्तान की बादशाहत में खो देता, ऐसा भी उसने कहा था शेरशाह सूरी ने, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर जाएगा जैता और कुंपा, ठीक है। तो मालदेव ने अपने सेनापति को खोया था, यहाँ पर बी ऑप्शन के साथ जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। आज कुफ्र का दरवाज़ा टूट गया किसके लिए कहा गया मेरे दोस्तों, ये आपको बताना है। आज कुफ्र का दरवाज़ा टूट गया किसके लिए कहा गया वाक्य है, किसने कहा गया कहा था ये यहाँ पर नहीं पूछा है, किसके लिए कहा गया वाक्य है। महाराजा जसवंत सिंह प्रथम के लिए कहा गया था, मोटा राजा उदय सिंह के लिए कहा गया था, अजीत सिंह के लिए कहा गया था, महाराजा जसवंत सिंह के लिए कहा गया प्रथम के लिए। तो दोस्तों राइट आंसर बिल्कुल ए ऑप्शन ही करेंगे, महाराजा जसवंत सिंह प्रथम के लिए कहा गया। किसने कहा था मेरे दोस्तों? औरंगजेब ने कहा था, औरंगजेब ने कहा था, ठीक है ना। तो ये एक बेहतरीन क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप सब लॉक कर देंगे बस, है ना। चलो आगे बढ़े, चलो सर आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। आ, दोस्तों देखिएगा औरंगजेब का साथ नहीं दिया था, आ, जो जो युद्ध हुआ था ना दारा शिकोह और औरंगजेब के मध्य के युद्ध, जो उत्तराधिकारी, उसमें जसवंत सिंह प्रथम ने औरंगजेब का साथ नहीं दिया था। जबकि वैसे बात करें तो औरंगजेब ने बाद में अपने आप में अपने साथ इसको मिला, इनको मिला दिया था, ठीक है। चलो तो देखिएगा महाराणा प्रताप का देहांत जो हुआ था वो कब? 19 जनवरी, 20 जनवरी, 30 जनवरी, 22 मार्च, कब हुआ था? राइट आंसर आसान से आसान क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और महाराणा प्रताप से संबंधित क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे की बात कर रहे हैं अपन। चावंड में इनका देहांत होता है, चावंड में इनका, चावंड में इनका देहांत होता है, ठीक है, बिल्कुल। तो आगे बढ़ते हैं। पन्ना मीणा की बावड़ी कहाँ पर स्थित है बता दीजिएगा दोस्तों, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, बता दीजिएगा राइट आंसर की पन्ना मीणा की बावड़ी कहाँ पर स्थित है। तो राइट आंसर मेरे दोस्तों जोधपुर में है, या फिर सीकर में, या सिरोही में, या फिर जयपुर में।
पन्ना मीणा की आपसे बावड़ी पूछा है, ठीक है, तो गलत तो काफ़ी भाई बहनें कर भी लेंगे, तो ध्यान रखना मेरे दोस्तों, पन्ना मीणा की बावड़ी आमेर में है। आमेर कहाँ पर है? बोले सर जयपुर में, तो आमेर में है मेरे दोस्तों। अगर पन्ना शाह के तालाब की बात करें ना, पन्ना शाह का तालाब, पन्ना शाह का तालाब की बात करें तो वो जो मेरे दोस्तों खेतड़ी झुंझुनू में, ठीक, कहाँ पर है? खेतड़ी, खेतड़ी झुंझुनू में है, खेतड़ी झुंझुनू में। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, तभी जो है दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक है। चलो सर आगे बढ़ाइए, अगला प्रश्न बताइए। देखिएगा अगला प्रश्न ये रहा कि 15 मई उन्नीस सौ उनपचास को गठित संयुक्त वृत्त राजस्थान के जो प्रधानमंत्री थे ना, वो कौन थे मेरा दोस्तों बता दीजिएगा राइट आंसर क्या ही हो जाएगा, राइट आंसर बता दीजिएगा दोस्तों। अभी तक अपने छः सात क्वेश्चन रह जाते हैं, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 15 मई उन्नीस सौ उनपचास को गठित संयुक्त वृत्त राजस्थान के प्रधानमंत्री जयनारायण व्यास नहीं थे, माणिकलाल वर्मा नहीं थे, शोभाराम कुमावत नहीं थे, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, मतलब कि हीरालाल शास्त्री थे। समझ गए ना? समझ तो गए सर, लेकिन सर ध्यान ही नहीं दिया। चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे डी ऑप्शन के साथ चला जाएगा राइट आंसर, ठीक है। राजस्थान के प्रथम रेल मार्ग को कौन से वर्ष में खोला गया था, बता दीजिएगा मेरे दोस्तों राइट आंसर। राजस्थान का जो प्रथम रेल मार्ग खोला गया ना, वो खोला गया था जयपुर रियासत में। कहाँ पे? जयपुर रियासत में खोला गया अठारह सौ तिहत्तर या फिर अठारह सौ तिरपन। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो राइट आंसर होगा ए ऑप्शन अठारह सौ तिहत्तर हो जाएगा मेरे दोस्तों, ध्यान रखना, बड़ा लाजवाब क्वेश्चन था ये भी आपका, ठीक है। और ये क्वेश्चन तो कल की ही क्लास में पूछा था मैंने, जो कागड़ा शैली है ना, वो ब्रज साहित्य से प्रभावित शैली है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। कागड़ा शैली वह ब्रज साहित्य से जो प्रभावित शैली है वो कौन सी शैली है? किशनगढ़ या जैसलमेर या नाथद्वारा या बीकानेर। सेम सेम क्वेश्चन छप गया है, तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, एग्जाम में। तो राइट आंसर किशनगढ़ हो जाएगा। ये नारी सौंदर्य पर आधारित शैली है मेरे दोस्तों, नारी सौंदर्य पर आधारित है, ठीक है। और इसमें बड़ी ठणी, बड़ी ठणी नाम से मेरे दोस्तों चित्रकला है, ठीक है। और इसे भारत की मोनालिसा कहा जाता है। भारत की मोनालिसा एरिक डिक्सन ने कहा था। किसने कहा था? एरिक डिक्सन ने कहा था कि भारत की मोनालिसा मेरे दोस्तों। इस पर डाक टिकट भी जारी किया गया है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना आपको। और इसी शैली की बात करें, बनी ठणी जो है ना मेरे दोस्तों, किसकी चित्रकला है? राधा की है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना है। जो सावंती जो है ना, सावंत दास मेरे दोस्तों, सावंत सिंह है ना, सावंत सिंह जो यहाँ के शासक थे, उन्होंने अपना नाम बदल कर नागरीदास रख लिया था, उनको वैराग्य प्राप्त हो गया था, ठीक है ना। तो उन्हीं के द्वारा ये बनी ठनी का चित्र बनवाया गया था, जिसके दोस्तों जो चित्रकार हुए थे वो कौन हुए थे? बोले सर मोर ध्वज निहाल चंद हुए थे। अब देखिए इससे ज़्यादा जानकारी क्या चाहिए, बता देना मेरे दोस्तों, और भी कोई हो तो बिल्कुल है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, हमसीडो और सुबटिया लोकगीत किस जनजाति से संबंधित है? बता देना है आपको राइट आंसर।
हमसीडो और सुवटिया जो लोकगीत है ना वो भील जनजाति से संबंधित है, या डामोर से, या फिर मीणा से, या गरासिया से। तो राइट आंसर अपन करेंगे भील जनजाति से संबंधित। बोले सर ए होगा क्या? हाँ जी, भील जनजाति में दोस्तों उदय उदरिया पंथ इसी से संबंधित है, उदरिया पंथ भी इसी से संबंधित है। अगर दोस्तों इनकी बात करें गैर है, ठीक है, और मेरे दोस्तों जो लोक नृत्य है ना, इनके भील जनजाति के जो लोक नृत्य है, गैर है, युद्ध है, ठीक है, बिल्कुल ध्यान रखना आपको। आपको याद हो तो मैंने बताया भी था <clears throat> नेहा गैंग युद्ध करती घूम रही है, है ना, तो ट्रिक है इसकी। चलिए दोस्तों जो कि लोक नृत्य की इनके। तो चलिए दोस्तों अगला प्रश्न है, कथोड़ी जनजाति का बाहुल्य क्षेत्र कहाँ पर है? कथोड़ी जनजाति की परसों की क्लास थी मेरे दोस्तों जिसमें अपन ने बात की थी, मैंने बताया आपको यहाँ पर काफ़ी क्वेश्चन, तीन चार क्वेश्चन ऐसे जो कि आपने अभी हाल ही में तीन चार दिन पहले ही पढ़े हैं। तो राइट आंसर बिल्कुल आसान है दोस्तों। मूलतः मैंने आपको ऐसा भी बताया कि ये मूलतः जो आ रखे ना, ये कहाँ से आ रखे? महाराष्ट्र से आ रखे कथोड़ी जनजाति। उदयपुर और डूंगरपुर में सर्वाधिक रहती है, उदयपुर और डूंगरपुर में कथोड़ी जनजाति बाहुल्य सर्वाधिक है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। चलो साहब आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं, और जिसमें है ना पुरुष महिलाएं जो है गहने का रिवाज नहीं रखती है, ठीक है। चलो सत्रह सौ उन्नवे क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, कालीबंगा सभ्यता के लोग किस लिपि का प्रयोग किया करते थे? कालीबंगा सभ्यता के लोग, यहाँ पर ये क्वेश्चन क्या है मेरे दोस्तों, राजस्थान जीके का क्वेश्चन है, इसलिए यहाँ पर आपको कोई डाउट नहीं रखना है, ठीक है। मैंने आपको कल एक और क्वेश्चन पूछा था, कल नहीं परसों की सुबह की क्लास में, कि कालीबंगा सभ्यता के लोग किस लिपि का प्रयोग करते हैं ना, यही था जिसमें कालीबंगा नहीं, उसमें क्वेश्चन था कि सैंधव सभ्यता के लोग किस लिपि का प्रयोग किया करते थे, सैंधव सभ्यता, जिसमें अज्ञात का ऑप्शन था। तो दोस्तों अगर अज्ञात पूछा जाए तो अज्ञात ही करना होगा, अगर ऐसे पूछा जाए कालीबंगा सभ्यता के लोग किस लिपि का या फिर सैंधव सभ्यता के लोग किस लिपि का, तो आप लॉक कर देंगे डी ऑप्शन को, ठीक है। मैंने आपको ये क्वेश्चन बताया भी था और यहाँ पर ये हिंट भी दे दिया है। लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, फिर भी तेईस मिनट हो गए अपने। चलो सत्रह सौ नंबर, सत्रह सौ नब्बे नंबर क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, अठारह सौ कल कंप्लीट हो जाएंगे, फिर उन्नीस सौ, फिर दो हज़ार, इक्कीस सौ और बाईस सौ, बस इतने क्वेश्चन है राजस्थान जीके के, ठीक है। मतलब कि ये इस सीरीज़ की इतनी है, बाकी राजस्थान जीके की तो कमी नहीं है भाई साहब, है ना। चलो, चंबल नदी राजस्थान में सर्वप्रथम चौरासी गढ़ के समीप किस जिले में प्रवेश करती है? देखिए चंबल नदी चौरासी गढ़ के समीप से प्रवेश करती है, कोटा से, चित्तौड़गढ़ से, बारां से या फिर झालावाड़ से। बोले सर चंबल नदी क्या? सर चंबल नदी चित्तौड़गढ़ के चौरासी गढ़ से के समीप वहाँ से प्रवेश करती है सर। और सर कुल लंबाई की बात करें तो हमें पता है सर एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। और दोस्तों मैं आपसे बात करूं इसके साथ साथ नौ सौ पैंसठ और छियासठ किलोमीटर भी इसकी लंबाई के बारे में बात मतलब कि करें तो है, दोनों लंबाइयों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। राणा प्रताप सागर जो कि सर्वाधिक भराव क्षमता वाला बांध इसी पर है। दोस्तों कुल इस पर चार बांध बने हुए हैं, प्रत्येक सौ किलोमीटर, एक सौ किलोमीटर में चार सर्वाधिक बांध वाली दुनिया की नंबर वन जो है चंबल नदी है मेरे दोस्तों। एक ही गाज से गुजरने वाली ये, ये नदी है मेरे दोस्तों राजस्थान की, ठीक है। और राजस्थान में और अपन बात करें कि भाई तीन राज्यों की सीमा बनाते हुए जो निकलने वाली नदी यही है मेरे दोस्तों, ठीक है। वृक्षाकार आकार बनाने वाली जो नदी कौन सी है वो भी यही है मेरे दोस्तों। तो इससे संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं चंबल नदी से संबंधित। राजस्थान की कामधेनु इसे कहा जाता है मेरे दोस्तों, कामधेनु इसे ही कहा जाता है, इसे चर्मण्वती भी कहा जाता है मेरे दोस्तों। तो और क्या चाहिए बताइएगा, बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है। और आगे बढ़ते हैं, राजस्थान के कुल छः, छः जिलों से होकर ये गुजरती है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना, ठीक है। और इसके किनारे चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य भी है, चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य भी है जो कि वो पांच जिलों में है। चलिए दोस्तों, तो ये तो थी आज की क्लास आपकी, जितनी जानकारी दूं बहुत कम है साहब, है ना। चलिए तो आज का लास्ट क्वेश्चन आपको देना है जिसका आंसर जल्दी से बता दीजिएगा। राजस्थान में किस मुख्यमंत्री के काल में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा था, ये आपको बताना है, क्योंकि कई बार इस क्वेश्चन को मैं आपको मतलब कि घिस घिस के बताया मैंने आपको, है ना। तो राइट आंसर बता दीजिएगा, ठीक है। फिर जो है मैं आपको यहाँ पर इस क्लास को एंड करता हूँ आपकी, और मेरी वाणी को यहीं पे विराम देता हूँ, क्योंकि ये सुपर वाणी जो है ना, सुपर फास्ट जो वाणी है ना, मतलब कि कानों तक ज़्यादा कुछ पहुँच रही है। तो मेरे दोस्तों आज की वाणी को यहीं पर विराम देता हूँ। इसका आंसर आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है। 59 अपना कंप्लीट हो गया है, चौहत्तर तक जाना है, ठीक है। चौहत्तर तक मतलब कि 15 सीरीज अब रही है, ठीक है। इस महीने में अपन इसको कंप्लीट कर ही लेंगे, श्योर श्योर श्योर, बिल्कुल, ठीक है। चलो सर ये तो बड़ी अच्छी बात है। फिर एक अप्रैल से अपन जो है ना मेरे दोस्तों हिंदी की क्लास स्टार्ट करने वाले हैं, और, और है जो टीचिंग एप्टीट्यूड की भी क्लास स्टार्ट करने वाले हैं, रीजनिंग की भी करने वाले हैं, ठीक है। तो वो भी है जो शेड्यूल वाइज करेंगे। सो इसलिए जो है राजस्थान जीके की एक क्लास आपकी कम हो जाएगी, एक है जो कंटिन्यू बनी रहेगी, ठीक है। चलो साहब बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक कर दीजिएगा, एक थम्सअप देके हमारा हौसला जरूर बढ़े, और शेयर नहीं करते हो है ना आप लोग, नहीं करते हो ना तो कर दीजिएगा, कोई बात नहीं। अगर नहीं किया है इस बार तो कोई बात नहीं। मुझे पता है कि आप लोगों ने इस बार शेयर नहीं किया ना, इसीलिए ये जो फैमिली जो है धीरे धीरे बढ़ रही है। अगर आप शेयर करते हैं ना तो जल्दी से बढ़ जाती है, और आज एक लाख सब्सक्राइबर या फिर आपके भाई बहनें हो जाते इतने यहाँ पर फैमिली में, बट हुए नहीं। आ, ये भी इसके भी मतलब कि ये टाइम से पहले नहीं होगा, अपन कितना भी शेयर करें, लेकिन शेयर ज़रूर करना है, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, है ना।